पंजाब के होशियारपुर के सुखियाबाद इलाके में देरराथ फरनीचर हाउस में भीशन आग लग गई आग लगने से बाहरी नुकसान हो गया फायर ब्रिगेट की तीन गाड़ियों ने आग पर बह मुश्किल काबू पाया आग की चपेट में आने से तैयार फरनीचर के साथ साथ लकड़ी, प्लाइवुड, फोम, कपड़ा और अन्य समान भी जलकर राक हो गया इस दोरन आग ने बिरंकर रूप ले लिया और वहां खड़े दो वाहन भी आग की चपेट में आ गए आग लगने का देशा आतिश बाजी किरने से जताया जा रहा है फायर विर्गेट ने दो घंटे में आग पर काबू पाया आग से सब कुछ राक हो गया, फिलाल आग लगने का कारण पता नहीं जल पाया गौदाम के मालिक पूर एमसी सरफजी सिंग ने बताया कि गौदाम में तयार फनीचर के अलावा गद्दे भी पड़े थे आग जनी से उनका करीब 20 लाग का नुकसान हो गया है वहीं वोके पर मुझूद लोगों का कहना था कि गौदाम में पताके की चिंगाली गिरी थी दमकल विवाग ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया वीडियो डेस्क अमरुजला.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें